एक ऐसे इनसान की जिसकी दो personality है good और bad good से ज्यादा bad है जिसके बारे में पूरी दुनिया अंजान है, दुनिया वालों के सामने उसका नेचर एक बड़े बिजनेम के बेटे के रूप में है जबकि उसकी दुसरी पहचान किसी की भी जान ले सकती है उसका दुसरा चेहरा जि हमारे विलन से नाम है, समय मलहोत्रा दिखन में जितना हैंसम उससे कहीं ज्यादा खतरनाक जिसकी पस्नेलिटी उसके चेहरे से बिलकुल अलग है उसे लोगों की दर्ग भरी चीखे सुन सुकून मिलता है क्या है इस विलेन के डिसॉडर से जुनम तक का सफर, चलिए कहानी शुरू करते हैं, दुबई, एक लड़का वाइट सट ब्लू जिन्स ब्लू बलेजर में बड़ी सी इमारत के बाहर खड़ा होके उसे देख रहा था उसके साइड में एक और लड़का टैब लेके खड़ा हुआ था, उस लड़के की आखे टैब पर थी पहला लड़का काफी परेशान नजर आ रहा था, उसके चेहरे परेशानी साफ दिख रही थी, दूसरा लड़का बिलकुल शान्त था उसके चेहरे पर कोई एक प्रयोसन नहीं थे, पहला लड़का उसे देख बुरा सा मूह बना के बोला मयंग और कितनी देर लगेगी मयंग उस लड़का का नाम है, मयंग टैब से नजरे हटा के बोला हो गया, लड़का आखे बढ़ी कर बोला क्या सच में काम हो गया, मयंग टैब में कुछ दिखा के बोला डील दन अब बोस के बारे में किसी को कुछ पता नहीं चलेगा लड़का चेन की लंबी सास लेकर बोला थांक्यू सो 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 मच भाई अगर ये बात बाहर आ जाती तो डेड मेरी जान ले लेते, मयंग अपना चस्मा सही करके बोला सिद्टू चिल कर मेरे होते हुए बोस का नाम कभी खराब नहीं होगा लड़के का नाम सिद्धार्थ मलहुत्रा एक कोलेज स्टुडेंट के साथ जाना माना मौडल और बिजनेस टायकून राजवीर मलहुत्रा का छोटा बेटा, सिद्धार्थ अपने चेहरे से पसीना पोच कर बोला यार तू जानता है डेड अभी दुबई से बाहर है और उन्होंने अपने पीछे ब्रो की जिम्मेदारी मुझे दी है वेसे तो ब्रो बिजनेस अच्छे से संभाल रहे है लेकिन उनके कुछ काम हमें संभालने होंगे, मयंक सिद्धार्थ की बात का मतलब अच्छे से समझ रहा था दोनों आफिस में चले गए सिद्धार्थ मयंक के आते ही सारे इंप्लोई खड़े होकर दोनों को ग्रिट कारने लगे सिद्धार्थ मयंक सबको देख सिर हिला कर अपनी प्राइवेट लिफ्ट से 40 फ्लो पर चले गए Lift flow पर रुकते ही मयंक सिध्धार्थ आगे जाते देख बोला तू ही उनके पास जा मुझे शेर के मुँख में नहीं जाना में चला अपने flow पर मयंक इतना बोल बिना सिध्धार्थ की बात सुने वहां से निकल गया सिध्धार्थ उसके जाने के बाद बुरा सा मुँख बना के बोला मतलबी कहीं का जब भी उसे मेरे साथ होना चाहिए तब मुझे आगे कर खुद भाग जाता है सिध्धार्थ खुद से बुदबुदाते हुए एक केविन के बाहर आकर रुका उसने दर्वाजे को देख आखे बंद कर गहरी सांस ली थोड़ी देर वहीं खड़े होके लंबी-लंबी सांस लेने के बाद उसने हाथ आगे बढ़ा के नोप किया अंदर से एक रौबदार आवाज आई बोला अंदर आजा सिध्धार्थ आवाज सुन गहरी सांस लेके धीरे से दर्वाजा खोल अंदर गया अंदर का माहौल देख सिध्धार्थ के हाथ पैर थंडे हो गए उसने जो हिम्मत बाहर खड़े होके एक की थी की वो ही ही पल में चली गई दर के मारे उसके हाथ पैर कापने लगे उसके गले से आवाज तक नहीं निकल रही थी पूरे केबिन में अंधेरा था जैसे केबिन में कोई हो ही ना फिर भी उस केबिन में किसी चीज की टक टक आवाज आ रही थी जो उस माहौल को और भयानक बना रही थी सिद्धार्थ अपनी घबराई हुई आवाज में हिम्मत कर बोला ब्रो उस अन्धेरे को चीरती हुई फिर से वहीं आवाज आई बोला स्विच ओन आदमी के बोलते ही पूरे केबिन की लाइट ओन हो गई रोशनी होते ही सिद्धार्थ ने एक पल के लिए अपनी आखे बंद कर ली दुबारा धीरे से आखे खोल उसने पूरे केबिन को देखा पूरा केबिन ब्लेक चीजों से बनाया गया था जहां की हर चीज ब्लेक थी टेबल पर दे चेर सोफे पेंटिंग मिरा खिर्किया दर्वाजे सिद्धार्थ सारी चीजों को पहले भी काई बार देख चुका था फिर भी वो जब जब यहां आता था उसे उतना ही डर लगता था जितना अब लग रहा है वो अंदर से आज भी डरा हुआ था एक आदमी ब्लेक सुट में एक बड़ी सी चेय पर बैथा हुआ था उसके हाथों में एक चाकू था जिससे वो अपने टेबल पर रखे हाथ को उंगली के बिच टेप कर रहा था सिद्धार्थ ये देख कर बोला बब रो लग जाएगी आदमी और तेज टेप करते हुए बोला लगने से किसे डर लगता है मेरे चोटे भाई सिद्धार्थ अपने भाई की बात सुन गेहरी सांस लेके जाके उसके सामने रखी चेय पर बैठ के बोला ब्रो आपका काम हो गया आदमी चाकू को सामने रखे सेब में दाल के शैतानी हिसी हस के बोला हो तो हो नहीं था सिद्धार्थ उसकी हिसी सुन मुह बना के बोला ब्रो आप हस रहे हो लेकिन मेरी जान निकलने वाली थी आपको पता है वो लटकी ओल्मोस्ट पोलिस स्टेशन पहुँच गई थी अगर हमारे आदमी ताइम पर उसे नहीं गायब करते तो पता नहीं क्या हो जाता आदमी अपनी हैसी रोप के कहा बोला कुछ नहीं होता छोटे अगर उसने स्टेशन में कदम रख भी दिया होता तो क्या होता होगा वही जो समय मल होतरा चाहेगा किसी में इतनी हिम्मत नहीं जो SM के खिलाफ रिपोर्ट लिख सके ये मेरी दुनिया है और यहां का हिरोभी में हुँ और विलेन भी मेरा कोई कुछ नहीं बिगार सकता सिध्धार्थ अपने भाई की बात सुन गहरी सांस लेते हुए बोला आप और आपकी साइको टाइप बाते ना मुझे समझ आती है और ना कभी आने वाली है चलो वो सब छोरों में यहां आपको ये बताने आया था कि मेरी आज सगाए है और डैड ने कहा है आप सारी तयारी करोगे समय मलहुत्रा राजवीर मलहुत्रा का बरा बेटा और हमारी कहानी का हिरो और विलन विलन के यू कहा वो तो हिरोईन के आने पर पता चल ही जाएगा इसके बारे में आपको आगे पता चलेगा समय सिद्धार्थ की सगाई वाली बात सुन अपनी रोलेक्स घड़ी में ताइम देख बोला सारी तयारी हो जाएगी अब तुम जा सकते हो सिद्धार्थ समय की बात सुन मुह बना के बोला में अकेले कहीं नहीं जा रहा आप भी मेरे साथ चलोगे और इसके आगे मैं कुछ सुनूगा नहीं आपको चलना ही होगा ये आपके छोटे भाई का सगाय का गिफ्ट समझ के दे दो ग्रों आपके आगे हाथ जोरता हूँ पेर परता हूँ आप तो साधी करोगे नहीं लेकिन मुझे तो करनी है और वो भी मेरी जान तापसी के साथ आज मेरी सगाय है और में चाहता हूँ मेरा भाई मेरे साथ सोपिंग चले मेरे साथ रहे सिध्धार्थ ने ये सब एक ही सांस में बोल दिया उसे नहीं पता उसका डेंजिस भाई के से रियेक्ट करेगा इसलिए उसने ये सारी बाते इतनी फास बोल दर से अपनी आखे भी बंध कली समय सिध्धार्थ की बात पर छोटी सी स्माइल कर कहा ठीक है में तुम्हारे साथ चलूगा लेकिन कहा फेसला मेरा होगा सिध्धार्थ खुशी से उच्छल के अरे ब्रो आप जहां ले जाओगा वहाँ चलूगा सिर्फ आप चलो साथ समय फोन निकाल किसी को मेसेज कर अपना कोट लेके बोला अब चलो तुम्हारी सो कोल्ड सगाय तक ये भाई तुम्हारे साथ रहेगा अंदर ग्राउन सोपिंड मोल ये मोल होटल के निचे बना हुआ है इस होटल में कसीनो भी चलता है जो कि दुबई का सबसे बरा कसीनो है ये बात पुरे दुबई को पता है फिर भी किसी पोलिस नेता में इतनी हिम्मत नहीं कि कोय वहाँ रेग डाल सके यहां के है दिन का इनकम ही इतना है कि कोई सोच भी नहीं सकता उसके निचे बने हुए मोल में सिर्फ कसिनों में आने वाले लोग ही सोपीग कर सकते हैं कसिनों में आने वाले कसिनों के लिए ये मोल स्पेसली बनाया है उसके अलावा कोई नोर्मल इनसान वहां नहीं आ सकता यहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े बड़े डिजाइन के कपड़े मीलते हैं वो भी मार्कित प्राइज से दस गुनादाम पर लेकिन एक शर्थ के साथ उन डिजाइन को अपनी उस डिजाइन की दूसरी कोपी बनाना एलाओड नहीं होता जो डिजाइन मोल में एक बार आ जाती है सिध्धार्थ समय की कार उस होटल के बाहर आके रुकी सिध्धार्थ के साथ उसका दोस्त मयन भी था सिध्धार्थ कार से बाहर आके होटल को देख सोकद होके बोला ब्रो हम यहां क्यू आये है यहां के मोल में हम देसे बिजनेसमेन मौडल नहीं जा सकते समय अपनी आखों पर गोगलस लगा के उसे कार से बाहर उतरने को कहा समय के पिछे सिध्धात अभीका से बाहर निकला मयंग भी होटल को देख हैरान था मयंग सिध्धार्थ के पास जाके अबे यार बोस हमें यहां क्यू लेके आए है उनको पता नहीं है क्या यहां नोर्मल लोगों का आना मना है सिध्धार्थ कन्फ्यूज हो के मेरे बाप में खुद हैरान हूँ भाई मुझे यहां क्यू लेके आए है होटल का मैनेजर भागते हुए बाहर आके समय को देख अपना सीर जुका के बोला बोस आप यहां कुछ काम था तो फोन कर देते आपको यहां तक आना नहीं परता में सब संभाल लेता मैनेजर की बात सुन सिध्धाथ मयंग दबल सोकत हो गए समय से पहले किसी और ने आते हुए बोला बोस को अपने होटल में आने से पहले तुझ दे से आदमी के पमिशन की कब से जरूरत होने लगी मैनेजर ने पिछे से एक आदमी बलेक सरजिंस में चलके आगे आया उसने सब से पहले समय को देख सर जुकाया उसके बाद मैनेजर को देख बोला जाके अपना काम कर वरना उसकी आधी बात ही काफे थी मैनेजर के पसीने चुराने के लिए मैनेजर तुरंट वहाँ से भाग गया समय उस आदमी को देख इवल स्माइल कर बोला सान्त राघव सान्त अभी तक उसने तेरा गुसा नहीं देखा इसलिए इस तरह बात कर रहा था राघव उस आदमी का नाम है और वो समय के सबसे खास आदमी में से एक है समय खुद के बाद अगर किसी पर भरोसा करता है तो वो है राघव राघव समय की बात सुन अपना सीर हिला के सोरी बोस आज के बाद वो इनसान आपकी नजरों में नहीं आएगा समय सिटी बजाते हुए व्यंग्य भरी हसी हसते हुए बोला उफ ये बाते कितनी अजीब चीज होती है अगर प्यार से निकले तो सामने वालों का दिल चुरा लेती है अगर गुस्से से निकले तो नफरत देती है और अगर हम दे से इनसानों के सामने निकले तो हा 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 समय की पेचीदा बाते और उसकी भयानक हैसी सुन सिध्धार्थ मयंद की तो मानो सांस ही अटक गई सिध्धार्थ को पता नहीं था उसका भाई एक बिजनेस में के अलावा ऐसा कुछ भी करता है जीस होटल और उसके बोस के बारे में सिर्फ बात सुनी थी वो और कोय नहीं खुद का भाई होगा समय सिध्धार्थ के चेहरे के उरे हुए रंग देख इवल स्माइल कर उसके आगे हाथ हिला के बोला क्या हुआ छोटे तेरे चेहरे पे इतना पशना भाई का होटल देख खुशी नहीं हुई सिध्धार्थ अपना पशना पोछे के घबराई हुई आवाज में बोला बबरो ये सब आपने कब किया और ये कशिनो होटल मोल ये सब के बारे में आपने मुझे से चुपाया समय सिध्धार्थ की बात पर डेविल समाइल पास कर छोटे अभी तो बहुत कुछ है जो तुझे पता नहीं है ये तो एक छोटा सा नमुना है अब ज्यादा मत सोच वरना सगाय से पेहले होस्ट पीटल जाना पर जाएगा ये सब चोर और अपनी सगाय साधी पए फोकस कर और वेसे तेरी जाने मन जाने तमन्ना कहा है अभी तक पोहुची नहीं सिध्धार्थ फोन निकाल को लगाया सिध्धार्थ हेलो स्विटी वेर आर यू जान लड़की जस्ट मिनिट पोहुच गई तुम्हारे पिछे देखो सिध्धार्थ ने जेसे ही पिछे देखा एक टेक्सी उनसे थोरी दुरी पर रुकी टेक्सी में से दो लड़किया बाहर आई एक लड़की में रेड वाइन कलर की सारी पहनी हुई थी जबकी दुसरी ने सोट्स कट और अप सोल्ट क्रॉप टोप पहना हुआ था सिध्धार्थ उनकी और जाके सारी वारी लड़की को तुरंट अपनी बाहो में भर लिया लड़की सिध्धार्थ के अचानक सब के सामने गले लगाने से घबरा गई उसने सिध्धार्थ को खुद से दुर करते हुए कहा सिध्धार्थ जी ये आप क्या कर रहे हो उसके भाई को छोड़ सब की नजर उन पे ही थी। सिध्धार्थ लड़की से एक कदम दूर होके उसके गालों पर हाथ रख कहा माई लव इन सबसे केसी शमये तो मेरे भाई है, चलो मैं अपने ब्रो से मीलवाता हूँ। सिध्धार्थ उसका हाथ पकड़ खिचते हुए उसे समय राघव मयंग पास ले गया। सिध्धार्थ ब्रो आप ये रही मेरी जान मेरा दिल मेरी हाथ बिट। तापसी वमो, और जान ये है मेरे बरे भाई समय मलहुत्रा और उनके दोस्त राघव भाई। तापसी समय को देख उसे एक कदम पास जाके जुक के उसके पेर्च हुए ये देख वहाँ खरे सबकी आखे बरी हो गई यहाँ। तक सिध्धार्थ की भी, समय निज्रे तापसी पर थी उसके चेहरे पे इस वक्त कोई इमोसन नहीं था ना ही कोई एक प्रयोसन था। सिध्धार्थ तापसी को पिछे खीच जान ये तुम क्या कर रही हो मेरे ब्रो बुद्धे नहीं है जो तुम उनके पेर्चु रही हो, तापसी समय को देख सिध्धार्थ की बात का जवाब देते हुए बोली लेकिन आपसे तो बरे है और बाबा केहते है हमें, बरो के पे सिध्धार्थ तापसी का हाथ पकर समय के पिछे चला गया, राघव एक नजर मयंप को देख समय के पिछे चला गया, अंदर ग्राउन सोपिंग मोल, सिध्धार्थ तापसी अपनी सोपिंग करने लग गए समय को ये सब बिलकुल पसंद नहीं था, उसके सारे कप्रे एक को मेंसन आ जाते हैं यहां तो वो सिर्फ अपने भाई के लिए आया हुआ था वो फोन निकाल गेम खेलने लगा। सिद्धार्थ समय को साइद में सोफे पे बैथ फोन चलाते देख मुह बनाके बोला ब्रो आपने कहा था आप आज पुरा ताइम। मुझे दोगे यहां तो आप आते ही गेम खेलने लगे। समय फोन से नजरे निकाल तू जाके अपनी सोना बाबू के साथ सोपिंग कर में यही हूँ कुछ भी काम हो बुला लेना। सिध्धार्थ अपने भाई की बात सुन मुह बनाके बोला ब्रो आप सच में काफिर उढ़ो। सिध्धार्थ समय की बाते सुन तापसी और उसकी दोस्त मोनिका साइद में खरे होके स्माइल कर रही थी। मोनिका तापसी के कंदे पर हाथ रखाये जीजू का भाई तो बरा होथ है यार मुझे तो फस्ट नजर का प्यार हो गया। इस्ट सो होट यार मन तो कर रहा है इसे अभी कच्चा खाजाओ इतना होट बंदा मैंने आज से पहले कभी नहीं देखा। तापसी अपनी दोस्ट की चीप बाते सुन मुह बना के बोली ची तुम कितनी गंधी बात करती हो देखो मानू तुझे जो भी बात कहनी है अपने जीजू से कर मुझे ऐसी बात मत सिखा तुझे पता है मुझे ऐसी बात बिल्कुल पसंद नहीं। तापसी इतना बोल वहां से सिध्धार्थ के पास आके बोली सुनिए मुझे एक ड्रेस ट्राई करनी है आप मुझे ट्राईल रूम दिखा दोगे सिध्धार्थ उसकी स्विटी सी वोईस सुन स्माइल कर कहा स्विटी ट्राइल रूम वहापे है तुम जाके ट्राइ करो में तब तक कुछ और देख लू किसी भी चिज की जरुरत हो समय भाई को आवाज लगा देना वो यही पर है में थोड़ा दुर हूँ तापसी एक नजर समय को देख ट्राइल रूम में चली गई सिध्धार्थ भी वहाँ से मयंद के पास दूसरी साइद चला गया समय फिर से अपनी गेम खेहने में बिजी हो गया उसके पास खरा राघव बोला बोस आपके लिए में कुछ कप्रे देख लू समय बीना उपर देखे कलर और चोईस तुझे पता है राघव उसके केहने का मतलब समझ गया उसने तुरंट सीर हिलाकेहा में जवाब दिया समय बीना देखे गुद सोगो समय पुरी तरह गेम में बिजी हो गया ऐसे ही 15 मिनिट बित गये तापसी जो की ट्राइल रूम में थी उसने धीरे से आवाज लगाई सुनिये सुनिये समय जो की उसे थोरी ही दुरी पर सोफे पे बेथा हुआ था उसने तापसी की मीठी सी आवाज सुन सर टेरा कर ट्राइल रूम की और देखा समय अपनी एरोगेंट वोईस में बोलो तापसी उसकी तेज आवाज सुन पेहले घबराई लेकिन उसके पास दुसरा कोया रास्ता नहीं था इसलिए उसने हिम्मत कर कहा का क्या आप किसी लेडी को बुला दोगे समय बीना एक्र प्रयोसन के यूँ तापसी वो मुझे कुछ काम है तापसी जो की ट्राइल रूम में थी उसने धीरे से आवाज लगाई सुनिये सुनिये समय जो की उसे थोरी ही दुरी पर सोफे पे बेथा हुआ था उसने तापसी की मीठी सी आवाज सुन सर टेरा कर ट्राइल रूम की ओर देखा समय अपनी एरोगेंट वोईस में बोलो तापसी उसकी तेज आवाज सुन पेहले घबराई लेकिन उसके पास दुसरा कोय रास्ता नहीं था इसलिए उसने हिम्मत कर कहा का क्या आप किसी लेडी को बुला दोगे समय बीना एक्र प्रयोसन केऊ तापसी वो मुझे कुछ काम है समय अपने आसपास एक नजल देख बोला यहां मेरे अलावा कोय नहीं है तो जो भी हेल्प चाहिए मुझे से बोलो तापसी को समय से हेल्प मांगने से शमा आ रही थी उसे समझ नहीं आ रहा था वो बोले तो क्या बोले समय उसे चुप देख सोफे से खरा होके ट्राइल रूम के दर्वाजे के पास जाके बोला अब बोलोगी क्या हेल्प चाहिए तुम्हारे कारण मेने अपनी गेम आधी छोरदी अब जल्दी बोलो तापसी उसकी आवाज इतने पास से सुन घबरा के दर्वाजे से पिछे हो गई इस बिच उसका पेर अपने पहने हुए लेहंगे में फस गया और वो जोर से निचे गीर गई गिरते ही उसकी मुह से चिक निकल गई गीरने की आवाज सुन समय बीना सोचे समझे ट्राइल रूम का दर्वाजा खोल अंदर आ गया अंदर का नजारा देख समय के पेर वही जम गए तापसी जमिन पर गीरी हुई थी उसने पिछ रेट कलर का लेहंगा पेहना हुआ था जीसमें उसका दुद सा रंग और भी निखर रहा था उसने पेहने हुए ब्लाउज उसके कंदों से हलका सा निचे उतर चुका था जीन्स कारण उसके क्लिवेज हलके हलके देख रहे थे दरअसल तापसी से ब्लाउज की दोरी बंध नहीं रही थी इसलिए उसने समय से किसी लेडी को बुलाने को कहा था तापसी को पता ही नहीं था कि समय उसके सामने खरा होके उसे ही देख रहा है उसे गीरने से कमर पर हलकी चोट लगी थी जी से उसे दद हो रहा था समय अभी अपने होस में नहीं था समय को वे से लड़की ओ के पास जाने से चिर मचती है उसे किसी भी लड़की का खुद को चुना या उसे लड़की को चुने से नफरत सी है वो लड़की ओ को अपने से 10 इंच दूर रखता है वो हमेशा अपने आसपास दर्जनों आदमियों को लेके बाहर निकलता था सिर्फ लटकियों को खुद से दुर रखने के लिए उसे इतने गादौस साथ रखने परते थे वरना दो अकेला पुरी आर्मी के बराबर है उसका चला ही इतना भयानक था कि कोई उसके आसपास आने से दर्ता था समय इस वक्त अपनी हेजल नजरों से तापसी को एक तक देख रहा था तापसी में अभी बलाउज पेटिकोट के अलावा कुछ पेहना नहीं था उसका दुपटा सोफे के साइद रखा हुआ था जीन्स कारण तापसी इस वक्त त्रेड वाइन की तरह लग रही थी जीसे देख समय पर कोय नसासा सवार होने लगा तापसी को जब खुद पर किसी के नजरों की तपीस मेहसुस हुई तब उसने सीर उठा के समय की ओर देखा समय को अपने इतने करीब देख उसकी आखे फटी की फटी रे गई उसके गले से आवाज तक नहीं निकल रही थी उपर से समय उसकी ओर बदता जा रहा था तापसी हिलना चाहती थी लेकिन उसकी कमर पर लगी चोटने उसे हिलने तक नहीं दिया समय उसके करीब आके अपने पेरो को मोड पंजो पर बैथ के बोला हिलो मत समय की आवाज सुन तापसी बुरी तरह कापने लगी समय बीना कुछ बोले बीना पुछे उसे एक जटके में अपनी बाहों में उथा लिया तापसी उसकी इस हरकत पर चोप गई समय उसे ले जाके सोफे पर बिथा दिया अभी तापसी अपने बलाउच को पक्रे हुए बेदी थी जी से देख समय के चेहरे पे अपने आप शियानी स्माइल आ गई तापसी को समय से काफे ज्यादा दर लग रहा था समय तापसी के पास बैथ बोला पिछे घुमो समय को अपनी बात दोहराना बिल्कुल पसंद नहीं उसने जब देखा तापसी उसकी बात नहीं सुन रही तो उसे गुस्सा आने लगा समय अपनी गर्दन पर हाथ फिरा के गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश करनी लगा समय सिध्धार्त की तरह नहीं है दोनों सगे भाई होने के बावजुद दोनों का नेचर बोहुत अलग है एक आग है तो दुसरा पानी एक लोगों के लिए जीता है तो वहीं दुसरा खुद के लिए समय की आखे हलकी हलकी लाल होने लगी तापसी अभी भी वेसे ही स्टैचू की तरह बेदी हुई थी समय उसे कंधे से पक पिछे घुमा दिया तापसी उसके अचानक चुने से घबरा गई वो उसकी पक से छुटने की कोशिश करने लगी लेकिन चुट नहीं पा रही थी समय उसके कंधे को कसके पकरे हुए था समय ने बिना सोचे समझे तापसी के बालों को साइध कर दिया उसकी गोरी पित को देखने लगा तापसी बुरी तरह रोने लगी समय से छोडने की रिक्वेस्ट करने लगी प्लिज मुझे छोड़ो प्लिज मुझे छोड़ो मुझे जाने दो तापसी लगातार समय से छुटने की कोशिश कर रही थी जो बात समय को और गुसा दिला रही है तापसी को अपनी कमर पर काफे तेज दग भी हो रहा था समय को तापसी के रोने से कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था उसकी आखे पुरी तरह लाल हो चुकी थी उसके गले की नसे भी दिखने लगी उसके दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा था वो बता पाना बहुत मुश्किल है समय ने अचानक तापसी के कमर पर अपना हाथ रख दिया जी से तापसी की एक दद नाप चिख निकल गई आहा समय ने गलती से किया या जान बुझ के ये तो वही जानता है वो उसकी चोट पर हाथ रख उस जगह को मसलने लगा जी से तापसी बुरी तरह दद में तर्पने लगी उसकी दद नाप चिखे पुरे ट्राइल रूम में गुंजने लगी तापसी रोते हुए डेसे तेसे समय से रिक्वेस्ट करते हुए बोली आहा पा प्लिच मुझे चोरदो मुझे बहुत दद हो रहा है प्लिच चोरदो आहा प्लिच प्लिच चोरदो उसकी आखों से पानी की तरह आसु निकल रहे थे उसका चेहरा रोने से लाल हो चुका था समय उसके कानों के पास जुप के बोला दद हो रहा है तापसी रोते हुए अपना सरहा में हिलाके बह बहुत दद हो रहा है चोर्दो पपलिज समय अपना हाथ उसकी चोट से हता के बोला शहर चुप बिल्कुल चुप ये दद तुम्हारी सजा है बच्ची मेरी बात को कापने लगी वो सुबकते हुए हा में सील हिलाने लगी। समय उसे पलट उसके चेहरे को हाथ से पक जुनुनी भरे अंदास में मुह से बोल। तापसी हहा, समय अपना हाथ उसकी चोट से हता के बोला शहर चुप बिल्कुल चुप ये दग तुम्हारी सजा है बच्ची मेरी बात को इग्नोर करने की। तापसी हहा, समय एक जटके में उसे खिचे अपने सिने से लगा लिया। तापसी इस वक्त समय से इसकदर दरी हुई थी कि उसने उसे चुपने की कोशिश तक नहीं की नाहीं उसे खुद से दुर करने की गल्ती की। तापसी उसके सिने में चेहेरा चुपा के उसकी सटको मुठी में भर रोने लगी। आज पेहली बार किसी से वो इस कदर दरी हुई है कि वो उसी इनसान के सिने पे सर रख रो रही है। समय उसकी पिट पर हाथ फिरा के बोला शशहर चोटी बच्ची चुप हो जाओ अब दद नहीं होगा। तापसी रोते हुए बोली ददद हो रहा है। समय हलके से उसकी चोट पर हाथ फिरा के बोला शहर चुप। उसके एक बार बोलते ही तापसी चुप हो गई। थोरी देर खामोशी से बैथे रहने के बाद समय ने बोला वे से तुमहे किस चिज की हेल्प चाहिए थी। तापसी ने इस बार तुरंट जवाब दिया मेरी ड्रेस की पिछे की दोरी बंध नहीं रही थी इसलिए मुझे हेल्प चाहिए थी। समय ने उसकी बात सुन उसे सि चोट पर अपने होथों से चुमलिया। ये सिर्फ एक चोटी सी किस थी लेकिन तापसी इसे सोकद में थी समय खुद हैरान था उसने पहेली बार किसी लड़की को हाथ लगाया उपर से उसे किस किया। समय तुरंट तापसी से दुर होके वहां से निकल गया तापसी अभी बैथ गया। राघव वापीस आते हुए जब समय को ऐसे देखा तो हैरान हो गया वो भाग के समय के पास आके बोला बोस को यपरूबलम। समय राघव की आवाज सुन ऐसे ही बैथे हुए बोला मेंने उसे चुआ। राघव कन्फियूस्ट होके किसे चुआ। राघव को लगा समय ने किसी चिच को चुआ होगा जो उसे बिलकुल पसंद नहीं आई होगी इसलिए वो चाहता होगा उसे खत्म कर दे। समय ने ऐसा पेहले भी कहीं बार किया है जब भी वो किसी ऐसी चिच को चुदे जो उसे पसंद नहीं हो तो वो उस चिच को राख में मिला दे समय आखे बंद कर सोफे के पिछे सीर तिका के तापसी और उसके बिच्छुई चिजो को याद कर उसके चेहरे पे छोटी. सी समाइल आ गई. समय को समाइल करता देख हैरान हो गया उसने समय को समाइल करते बहुत कम देखा है वो जब भी समाइल किया है या फिर हसा है सामने वाले की बुरी से बुरी मोत आई है. समय उसकी बात सुन जोर जोर से हसने लगा उसकी हैसी में एक अलग ही जुनुन था जी से राघव अंजान था. सिद्धार्थ वापीस आते हुए बोला ब्रो क्या बात है काफे दिनों बाद आपके चेहरे पे समाइल कुछ हुआ है कया. समय जुनुनी इंदाज में समाइल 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 क्या चिज है ना ये समाइल दद में भी साथ छोर देती है खुशी साथ. होती है इस कुछ लोग सुकुन केहते है तो कुछ खुशियों की सोगात लेकिन इसके अंजान की ये सोगात कहीं लोगों के दद पर मीलती है फिर अभी लोग उसे पाने की तमन्ना करते है समय की गोल गोर बाते सुन सिधधार्थ अपना सीर खुजाने लगा राघव सिधधार्थ को देख ज्यादा मत सोचिये सर बोस की बाते इतनी आसानी से कीसी के समझ में नहीं आती तब तक तापसी भी कप्रे चेंज कर सिधार्थ के पास आगई सिधार्थ उसे देख जान तुम आगई ड्रेस फिट तो आई ना या कुछ देखना चाहूगी तापसी ना में सर हिला के दरी सेहमी आवाज में बोली मा मुझे कुछ नहीं चाहिए वो ड्रेस पसंद है समय राघव को देख जो जो कप्रे इन सबने पसंद किये विला पोहोच जाने चाहिए राघव ने हा में सर हिला दिया सिध्धार्थ तापसी का हाथ फिरा के मोल से बाहर निकल गई मोनिका मयन के साथ बात करते हुए पेहिले ही बाहर निकल गई, तापसी काफे खामोश थी उसने एक बार भी सीर उठा के उपर नहीं देखा समय उन सब के पिछे राघव के साथ बात करते हुए बाहर चल रहा था समय ने भी तापसी की और नहीं देखा समय इस वक्त अपने टैब पर कुछ देख रहा था समय राघव को टैब पर कुछ दिखा के कब आने वाली है राघव कल समय उठालो राघव जिंदा या राघव ने आधी बात अधुरी छोर दी समय अपनी गर्दन पर हाथ फिर तेरी स्माइल कर राजन को देखते हुए कहा आसान मोथ हम कपसे देने लगे जो ये सवाल कर रहे हो राघव सीर जुका के सोरी बोस राघव बोस आप एक बार कसीनों में चलके सब देखना चाहोगे समय कुछ बोलता उसे पहले सिधार्थ बिच में आके एकसाइटेड होके कहा मुझे देखना है क्या मैं भी आ सकता हूँ ब्रो प्लिज आने दोना मैंने सिर्फ सुना है इस होटल और अंदर ग्राउन कसीनों के बाय में कभी देखा नहीं है प्लिज ब्रो दिखा दो प्लिज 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 मयंप को भी कबसे कसीनों देखना था लेकिन समय के दर के कारण उसने कुछ नहीं कहा मोनिका भी कसिनों के बारे में जानती थी उसके कहीं दोस्त अंदर ग्राउंड कसिनों की बात करते थे इसलिए वो भी थोरी खुश थी लेकिन वहा हमारी तापसी बिल्कुल चुप थी उसे कसिनों के बारे में कुछ पता नहीं था उसने तो ये नाम भी पहली बार सुना था तापसी मोनिका के हाथ को चुके बोली मोनू ये कसीनो क्या होता है कोई नए रेस्टोरंट का नाम है गया, मोनिका अपनी भोली सी दोस्त को देख स्माइल कर बोली बेबी तुम खुद देख लेना वो जगह में तुमहे समझाने जाऊंगी भी तो भी तुमहे कुछ समझ नहीं आने वाला सिध्धार्थ समय के हाथों को पर काफे देर से रिक्वेस्ट कर रहा था कि उसे कसीनो देखने ले जाए तापसी समय को देख मासुम सी आवाज में पुछा क्या में भी वहा आ सकती हूँ तो आगे क्या होने वाला है आपका क्या कहना है comment करके जरूर share करे So, अभी कहानी जारी रहेगी So don't forget to share your review and comment your best part of a story और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो कृपया इसे subscribe करें और bell icon पर click करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पासके And if you like my story so comments your feelings with heart emoji तो मिलते हैं next video तब तब के लिए राधे राधे इस वीडियो को like करें हमारे चैनल को subscribe करें bell icon जरूर प्रेस करें हमारी new video सबसे पहले देखने के लिए subscribe करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई new video अपलोड करूँ तो तुम्हारे phone की घंटी भी बजे